नमस्ते दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। तो जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, इस सर्किट बोर्ड में भी वही सब कंपोनेंट है, जैसे कि एक अन्य एलईडी टीवी का सर्किट बोर्ड में होता है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को ऐसा चीज़ बताने वाला हूँ, जिससे कि आप बहुत ही कम समय में सर्किट बोर्ड में लगा हुआ प्रोसेसर ठीक है या नहीं पता कर सकते हैं। तो इसे पता करने के लिए सबसे पहले हमें इस सर्किट बोर्ड में इसका सोर्स वोल्टेज देना होगा। उसका बाद इस फ्लैश आईसी का पिन नंबर 8 में 3.3 वोल्ट चेक करना होगा, क्योंकि ये 3.3 वोल्ट इस फ्लैश आईसी का वीसीसी सप्लाई होता है और यही सप्लाई इस सर्किट बोर्ड में लगा हुआ प्रोसेसर का भी होता है। दोस्तों, इसके बाद हमें यहाँ जो क्रिस्टल ओसिलेटर है, इस क्रिस्टल ओसिलेटर का पल्स को चेक करना चाहिए। ये पल्स इस क्रिस्टल ओसिलेटर में हमेशा रहना चाहिए। इसका अलावा ये जो फ्लैश आईसी है और ये जो प्रोसेसर है, इन दोनों का बीच में एक कम्युनिकेशन पल्स होना चाहिए। ये जो फ्लैश आईसी है, इस फ्लैश आईसी को हम मेमोरी आईसी के नाम से पहचानते हैं। इस फ्लैश आईसी का pin number six clock signal का होता है और इसी पिन नंबर सिक्स में हमें कम्युनिकेशन पल्स मिलता है। तो चलिए पहले हम इस क्रिस्टल ओसिलेटर का पल्स चेक करेंगे, उसके बाद इस फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में कम्युनिकेशन पल्स को देखेंगे। ये जो कम्युनिकेशन पल्स है, ये कम्युनिकेशन पल्स इस फ्लैश आईसी में किस समय रहता है और किस समय नहीं रहता है, इसको आज हम जानेंगे। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए हमें इस मदरबोर्ड में सोर्स वोल्टेज देना होगा, जो कि 12 वोल्ट है। ये 12 वोल्ट एक एडाप्टर के थ्रू इस सर्किट बोर्ड में इनपुट होता है। ये देखिए दोस्तों, इसका एलईडी ग्लो करने लगा है। इसका मतलब है कि ये सर्किट बोर्ड अभी स्टैंड बाय मोड में है और यहाँ पड़ा है एक डीएसओ। हम इसी डीएसओ का मदद से इस क्रिस्टल ओसिलेटर का पल्स को देखेंगे। तो ये सर्किट बोर्ड अभी स्टैंड बाय कंडीशन में है। दोस्तों, कोई भी एलईडी टीवी हो, उस एलईडी टीवी का सर्किट बोर्ड में लगा हुआ क्रिस्टल ओसिलेटर का पल्स स्टैंड बाय में हो या स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद हो, हमें दोनों सिचुएशन में क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स दिखता है। क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स दिखने का मतलब है कि मेन आईसी या प्रोसेसर काम करने के लिए रेडी है।
तो चलिए अब हम इस क्रिस्टल ओसिलेटर का पल्स को देखते हैं, जो कि इस क्रिस्टल ओसिलेटर का जो टर्मिनल है वो सर्किट बोर्ड का बैक साइड में है। तो हमें इस सर्किट बोर्ड को पलटने पर ही ओसिलेटर का टर्मिनल मिलेगा और हम वहीं पे इस ओसिलेटर का पल्स चेक कर पाएंगे। कोई कोई क्रिस्टल ओसिलेटर एसएमडी में होता है, इसीलिए हमें ओसिलेटर का टर्मिनल आगे दिख जाता है, पर इस ओसिलेटर का जो टर्मिनल है वो यहाँ पर है, इस जगह पे, इसीलिए हमें इसी जगह से ओसिलेटर का पल्स देखना होगा। तो चलिए इस ओसिलेटर का पल्स देखते हैं आखिर कैसा होता है। जैसे कि आप लोग अभी यहाँ देख पा रहे हैं, इस डीएसओ में इस ओसिलेटर में पल्स बन रहा है। ये सर्किट बोर्ड अभी स्टैंड बाय कंडीशन में है। Circuit board stand by condition में होने के बावजूद भी क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स दिख रहा है। इसका मतलब है कि प्रोसेसर काम करने के लिए रेडी है। चलिए अब हम ओसिलेटर का दूसरा टर्मिनल में पल्स देखेंगे। फ़िलहाल ये circuit board stand by condition में है। तो क्रिस्टल का दूसरा टर्मिनल में भी उसी तरह का पल्स दिख रहा है जैसे कि पहला वाला टर्मिनल में हमें पल्स दिख रहा था। इस पल्स का जो साइन वेव है, ये साइन वेव क्रिस्टल का दोनों टर्मिनल में सेम साइन वेव दिख रहा है। इसका मतलब है कि क्रिस्टल ओसिलेटर का दोनों टर्मिनल में एक ही तरह का साइन वेव होता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस सर्किट बोर्ड को स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं। उसके बाद हम फिर से इस क्रिस्टल का पल्स को देखते हैं। आखिर स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स होता है या नहीं है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, सर्किट बोर्ड को स्टैंड बाय से रिलीज करने के बाद भी इस क्रिस्टल ओसिलेटर में सेम उसी तरह का पल्स बन रहा है। इसका मतलब है कि इस क्रिस्टल ओसिलेटर में दोनों ही समय पल्स बनता है, स्टैंड बाय में भी और स्टैंड बाय रिलीज करने के बाद भी। तो चलिए एक बार इस टर्मिनल में भी पल्स देख लेते हैं।
देखिए दोस्तों, इस टर्मिनल में भी उसी तरह का साइन वेव बन रहा है। इस तरह का साइन वेव बनने का मतलब है कि क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स जनरेट हो रहा है, मेन आईसी यानी कि प्रोसेसर काम करने के लिए तैयार है। तो दोस्तों, इसका मतलब है कि इस क्रिस्टल ओसिलेटर में दोनों वक्त पल्स बनता है। जब ये सर्किट बोर्ड स्टैंड बाय में होता है, तब भी ये क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स बनता है और सर्किट बोर्ड को स्टैंड बाय से रिलीज करने के बाद भी इस क्रिस्टल ओसिलेटर में पल्स बनता है, यानी कि दोनों वक्त सेम साइन वेव का पल्स बनता है इस क्रिस्टल ओसिलेटर में। तो दोस्तों, चलिए अब हम फ्लैश आईसी और प्रोसेसर का बीच में जो कम्युनिकेशन बनता है उस कम्युनिकेशन को भी एक बार देख लेते हैं। फ्लैश आईसी और प्रोसेसर का बीच में कम्युनिकेशन कब बनता है, स्टैंड बाई के समय बनता है या स्टैंड बाई को रिलीज करने के बाद बनता है, इसको हम देखेंगे और साथ में समझेंगे आखिर ये कम्युनिकेशन नहीं बनने से क्या प्रॉब्लम हो सकता है और इसका उपाय क्या है। जैसे कि आप लोगों को मालूम है, फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में क्लॉक सिग्नल रन करता है, उसी क्लॉक सिग्नल पॉइंट में हमें कम्युनिकेशन पल्स मिलता है। तो वो जो क्लॉक सिग्नल है उसका एक पल्स बनता है, वो पल्स इस सर्किट बोर्ड का फ्लैश आईसी में मौजूद है या नहीं है। अगर इस फ्लैश आईसी में पल्स मौजूद है तो वो पल्स किस समय है, स्टैंड बाई के समय है या स्टैंड बाई को रिलीज करने के बाद है। चलिए इसे समझें। इस तरह का फ्लैश आईसी हर एलईडी टीवी का सर्किट बोर्ड में होता है। तो चलिए दोस्तों, इस फ्लैश आईसी का क्लॉक सिग्नल पल्स यानी कि कम्युनिकेशन पल्स एक बार देख लेते हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, इस समय ये circuit board stand by condition में है। इसी स्टैंड बाय कंडीशन में हम इस फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में क्लॉक सिग्नल पल्स देख लेते हैं, यानी कि कम्युनिकेशन पल्स। आखिर इस फ्लैश आईसी में ये क्लॉक सिग्नल पल्स प्रेजेंट है या नहीं है और ये दिखने में किस तरह का होता है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, मैंने इस डीएसओ का प्रोब को फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में टच करके रखा हुआ है। तो चलिए डीएसओ का तरफ।
जैसे कि यहाँ आप लोग देख पा रहे हैं, फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में इस तरह का साइन वेव दिख रहा है। ये जो साइन वेव है, ये साइन वेव तब दिख रहा है जब ये circuit board stand by condition में है। इसका मतलब है कि स्टैंड बाय कंडीशन में फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में इस तरह का साइन वेव दिखता है। तो चलिए दोस्तों, एक बार हम इस सर्किट बोर्ड को स्टैंड बाय से रिलीज करके फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में फिर से एक बार पल्स को देखते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने इस सर्किट बोर्ड को स्टैंड बाय से रिलीज कर दिया है। तो चलिए अब हम फिर से एक बार इस फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में पल्स को देख लेते हैं। मैंने अच्छी तरह से इस फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में इस प्रोब का टिप को टच करके रखा है। तो जैसे कि हम डीएसओ में देख पा रहे हैं, किसी भी तरह का पल्स डीएसओ में दिखाई नहीं पड़ रहा है। तो दोस्तों, इसका मतलब है कि ये जो क्लॉक सिग्नल पल्स है, यानी कि कम्युनिकेशन पल्स है, ये फ्लैश आईसी में, यानी कि फ्लैश आईसी का पिन नंबर सिक्स में स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद नहीं होता है। ये पल्स सिर्फ स्टैंड बाय पोजीशन में ही प्रेजेंट होता है। अगर ये पल्स स्टैंड बाय पोजीशन में भी प्रेजेंट ना हो तो हमें समझ लेना चाहिए इस फ्लैश आईसी का जो सॉफ्टवेयर होता है वो करप्ट हो चुका है या फ्लैश आईसी डैमेज हो गया है। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए? इस कंडीशन में हमें फ्लैश आईसी का सॉफ्टवेयर रीइंस्टॉल करना चाहिए या एक नया फ्लैश आईसी में इस सर्किट बोर्ड का जो सॉफ्टवेयर है इसे इंस्टॉल करके सर्किट बोर्ड में फिक्स्ड करना चाहिए, तभी इस समस्या का समाधान हो पाएगा। वरना ये जो क्लॉक सिग्नल पल्स है, इस पल्स के बिना कोई भी एलईडी टीवी का सर्किट बोर्ड स्टैंड बाय से रिलीज हो ही नहीं पाएगा। इसीलिए इस पल्स को स्टार्टिंग में ही देख लेना चाहिए, वरना क्या होगा, आपका समय और मेहनत दोनों ही वेस्ट होगा। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट कीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा। जिन्होंने भी अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाला और भी अच्छा अच्छा वीडियो आप लोगों को जल्द से जल्द मिल जाए। धन्यवाद दोस्तों।